मद्य प्रदेश के रिवा जिले के नईगडी थाना अंतरगत समाज में तेजी से बढ़ती असूर्ता से मानवता हुई कलंकित एक नर पिशाच के द्वारा संपून सभ्य समाज को जंकचोर देने वाला मामला सामने आया है जहां पांस साल की मासूम के साथ दुशकर्म किया गया वहीं मिली जानकारी के अनुसार यूवक मासूम लड़की को बेर खिलाने के बहाने बहला फुसला कर सुनसान जगह ले गया और मासूम के साथ दुशकर्म कर फरार हो गया जहां मासूम के रोने की आवाज सुनकर आसपडोस की महलाय पहुंची और लड़की की हालत देख अचम्बित रह गई जिसकी जानकारी आननफानन में परिजनों को दी गई महीं मासूम पीडिक को सामुदाइक स्वास्ते केंद्र नईगड़ी लाया गया प्रात्मिक उप्चार होने की दोरान देरात मेडिकल परिक्षन के लिए रिवा रेफर कर दिया गया घटना की जानकारी होते ही पुलिस अधिक्षक रिवा राकेश कुमार सिंग वा अतिरिक पुलिस अधिक्षक मौगंज SDOP मौगंज नईगड़ी थाना प्रभारी पहुंचे मैंने और बच्ची को भी देखा आरोपी उसी गाउं का रहने वाला है जिस गाउं की जपना है और आरोपी के घर और फट्टी के घर में जो है विड़दा के घर में जो है मुश्की से पजाश साथ लिकर कप पाशुगा